कुछ दिनों से एक फिल्म को लेकर लोग सबसे ज्यादा पगलाए हुए हैं। एक्चुअली ध्यान अपने आप चला ही जाता है जब दाव पर 500-600 करोड़ लगे होते हैं। adipurush पहले फिल्म का teaser आया तो लोग गुस्सा हो गए और इस बार पोस्टर ने तो उस गुस्से की आग में घी डालकर ज्वालामुखी बना दिया है। लेकिन अपन लोग इस फिल्म की बुराई में इतना ज्यादा बिजी हो गए कि एक दूसरी बढ़िया वाली फिल्म को टोटल इग्नोर ही मार दिया, क्योंकि वहां बजट सिर्फ 10-15 करोड़ था। hanuman जितना ताकतवर ये नाम है उतनी ही ताकतवर लग रही है इस नाम से बनने वाली एक खतरनाक पैन इंडिया फिल्म। सिर्फ कहने के लिए इस फिल्म का बजट 10-15 करोड़ है, लेकिन काम पूरे 200-300 करोड़ वाले हैं, आप गलती ढूंढ ही नहीं सकते। एकदम वर्ल्ड क्लास विजुअल्स देखने को मिल रहे हैं फिल्म के अंदर। आपको आंखों पे यकीन नहीं होगा कि ये एक इंडियन फिल्म है, वो भी इतनी स्मॉल बजट। साफ पता चलता है डायरेक्टर के दिमाग में फिल्म के सब्जेक्ट को लेकर 100% क्लैरिटी है। वो समझते हैं कितनी बड़ी जिम्मेदारी है उनके कंधों पे इस फिल्म का नाम hanuman रखने से। इंडियन हिस्ट्री को बड़ी स्क्रीन पे लाना मतलब लोगों की आस्था का सवाल। और सबसे बढ़िया बात जो मुझे इस फिल्म के मेकर्स की लगी वो ये कि कोई नाटक नहीं कर रहे हैं इस फिल्म को बना के पब्लिसिटी के लिए नहीं किया है। ये लोग 100% सीरियस हैं अपने फिल्म के सब्जेक्ट को लेकर, जिसका सबसे बड़ा सबूत बन के आया है फिल्म की टीम की तरफ से hanuman CHALISA का स्पेशल ट्रैक। आज तक हमने hanuman CHALISA को पढ़ा है या फिर सुना है, बस उतने में ही अंदर सब कुछ पॉजिटिव फील होने लगता है, दुनिया का शोर कम हो जाता है। लेकिन इस 4 मिनट के वीडियो को देखते वक्त आपको समझ आएगा कि hanuman कौन है और उनका नाम लेने से कैसे हमारे अंदर का सारा डर खत्म हो जाता है। सच में दिल से तालियां निकलती हैं hanuman फिल्म की टीम के लिए, जिन्होंने इतने बढ़िया और रिस्पेक्टफुल तरीके से इस hanuman CHALISA को शक्ल देने की कोशिश की है। एकदम गॉड लेवल के विजुअल्स हैं इस 4 मिनट के छोटे से क्लिप में, जिनको देखकर आपको बहुत सारे अलग-अलग इमोशंस फील होंगे और दिल से जय श्री राम जय hanuman चिल्लाने का मन करेगा। वहीं दूसरी तरफ इतनी बार गलतियां करने के बावजूद adipurush फिल्म की टीम शायद अपनी गलती मानने को तैयार ही नहीं है, इसलिए फिर से एक गड़बड़ कर दी इन्होंने। कल hanuman जन्मोत्सव पर फिल्म का नया पोस्टर लॉन्च किया गया, जिसमें फिल्म से hanuman जी का लुक रिवील किया गया और एक बार फिर से पब्लिक भड़क गई है। उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है ये नया वाला पोस्टर, उल्टा भावनाओं से छेड़छाड़ करने के इल्जाम लग रहे हैं। ऑनेस्टली बोलूं, adipurush टीम को ये समझना पड़ेगा कि दिक्कत ग्राफिक्स में, वीएफएक्स में या फिर एडिटिंग में नहीं है, प्रॉब्लम इमोशंस की है, फीलिंग्स की। adipurush के साथ हम वो कनेक्शन फील नहीं कर पा रहे हैं जो बचपन से रामायण के बारे में सुनकर हमारे अंदर बैठे हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ जब आप hanuman फिल्म की तरफ से चालीसा वाला वीडियो देखोगे तो एक एक सेकंड आपको रामायण में hanuman जी की याद आएगी लिटरली। वीडियो के एंड में गूजबम्प्स फील होंगे, ये गारंटी देती हूँ मैं। आपको पता है ऐसा क्यों हुआ कि 500-600 करोड़ खर्च करके भी adipurush पब्लिक की फेवरेट नहीं बन पाई, जबकि 10-15 करोड़ वाली hanuman के सामने सबका सर रिस्पेक्ट से झुक गया। जवाब है फिल्म को बनाने में डाले गए एफर्ट्स और सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंस को समझकर उस पर प्रॉपर रिसर्च करके फिल्म बनाना। hanuman फिल्म के पास कोई पॉपुलर एक्टर नहीं है या फिर बजट पे करोड़ों खर्च करने वाले फिल्म मेकर्स भी नहीं, और तानाजी जैसी ब्लॉकबस्टर बनाने वाले om raut का डायरेक्शन भी मिसिंग है। लेकिन इन लोगों के दिमाग में ये चीज क्लियर है कि पब्लिक को क्या चाहिए और हम hanuman जी को दुनिया का सबसे बड़ा सुपर हीरो बना के दिखाएंगे। वहीं adipurush के मेकर्स कंफ्यूज हैं कि उनको बनाना क्या है। मॉडर्न रामायण के चक्कर में आप पुरानी रामायण को बदल तो नहीं सकते ना, यही गलती हो गई बस। तो चलिए पब्लिक एक्सपर्ट ओपिनियन क्या बोलता है इस बारे में, adipurush vs hanuman कौन सी फिल्म देखने का मन है आपका? एकदम क्लियर बताना अपना रीजन नीचे कमेंट मार के, शायद दोनों फिल्मों की टीम्स को कुछ मदद मिल जाए आपके विचार पढ़ के। लिख दो जो भी दिल में हो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.